दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि मेरे शॉर्ट वीडियो के चैनल पे कॉपीराइट स्ट्राइक आई है, जिसका नाम सबसे पहले शॉर्ट एंड फैक्ट्स था। बाद में मैंने इसका नाम Animal RoaSter शॉर्ट कर दिया था पिछले महीने ही। तो जिसने कॉपीराइट स्ट्राइक दी है, उसे मैंने काफ़ी मेल किए, लेकिन उसका कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। तो 12 तारीख को, यानी आज, मेरा चैनल डिलीट होने वाला था, इसलिए मैंने कल 11 तारीख को काउंटर अपील सबमिट की। उसमें मैंने सारी बातें लिखी जो ज़रूरी है। मेरे काउंटर अपील करने के बाद उस बंदे के पास अब 10 दिन का टाइम होता है उसे अपनी बात रखने का। तो उसका reply अभी तक नहीं आया। शायद दो तीन दिन के बाद उसका reply आ सकता है, शायद ज़्यादा भी टाइम लग सकता है, ये सब उस पर डिपेंड है। पर मुझे YouTube की तरफ से आज सुबह पाँच बजे एक reply आया, जिसमें YouTube ने बोला कि मेरे पास एक वैलिड रीज़न नहीं है काउंटर अपील करने का। और साथ ही YouTube ने बोला कि अगर गलती से कंटेंट रिमूव हुआ हो तो ही काउंटर अपील करे। फिर नीचे YouTube ने मुझे कुछ पॉइंट दिए जिसे मैं कंसिडर करूं, यानी कि ध्यान में लूं। और साथ ही काउंटर अपील करना मतलब एक लीगल प्रोसेस शुरू करने जैसा है। अगर दूसरा बंदा अपनी बात पे अड़ा रहता है तो फिर YouTube बोलेगा कि तुम अपना झगड़ा कोर्ट में ले जाओ और वहाँ पर जो जज डिसाइड करेगा वही आखिरी फैसला होगा। अब ये मैटर कोर्ट में भी चाहे तो भी मैं पीछे नहीं हटूंगा। मेरी दो साल की मेहनत मैं ऐसे जाने नहीं दूंगा। अब बस देखना है कि उस बंदे का क्या reply आता है। आप बस इसी चैनल पे जुड़े रहिए, आगे की अपडेट मैं देता रहूँगा। ओके।